नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में एमएलसी चुनाव को लेकर राजनीति तेज हो गई है। आपको बता दें कि हर पार्टी में सीटों को लेकर के घमासान मचा हुआ है। बात अगर महागठबंधन में करें तो महागठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, क्योंकि एमएलसी के चुनाव को लेकर के जो है नौ सीटों पर आरजेडी ने अपने उम्मीदवारों को जो है वो उतार दी, उतार चुका है और ऐलान भी हो गया है। Congress और आरजेडी में जो है तालमेल नहीं बैठ रहा है, क्योंकि Congress भी सीट चाह रही है कि हमको ज़्यादा सीट मिले और आरजेडी आरजेडी का क्या सोच है, आरजेडी क्या चाहती है। हमारे साथ बात करने के लिए है राष्ट्रीय महासचिव आरजेडी के और उद्योग मंत्री भी पूर्व में रह चुके हैं Shyam Rajak. कैसे इसको देख रहे हैं?
देखिए, ये सारी बातें जो है वो एयर बात है, हवा की बात है। हमारा गठबंधन बहुत ही मजबूत है और उन लोगों ने भी कहा है कि हमारा जो भी कुछ तय होगा वो आला कमान तय करेगा, यानी कि श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल गांधी ही उनके सबसे बड़े आप कहिए कि अलमदार हैं, आला कमान हैं और वही तय करेंगे। तो ये लोग अगर कुछ बात बोलते हैं तो उस बातों की कोई गंभीरता नहीं। हाँ, वो अपनी बात कह सकते हैं, अपनी मांग हर कोई रखता है, अपेक्षाएं हर लोगों की होती है, लेकिन हमारा गठबंधन हमारा गठबंधन सिर्फ इस इशू पर नहीं है कि कौन चुनाव लड़ेगा कौन चुनाव नहीं लड़ेगा। हमारा गठबंधन इस देश में जो भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से नफरत की फैलाव कर रही है, उस नफरत की फैलाव को रोक कर के भारतीय जनता पार्टी को कैसे परास्त करना है, ये हमारे लिए सबसे बड़ा अहम है। और इसमें सभी लोग जो बीजेपी के खिलाफ है, या आप कहिए कि बीजेपी के खिलाफ नहीं बल्कि इस नफरत फैलाने वाली जो आज प्रतीक बन गई है भारतीय जनता पार्टी आरएसएस, इसके खिलाफ है, वो सब लोग को एक होना चाहिए। और लालू यादव की जो हमारे नेता हैं, इनकी बराबर ये प्रयास रहता है और प्रयास में हम लोग सफल भी होते हैं, कभी गति मंद भी हो जाती है। तो एमएलसी का चुनाव जो है <clears throat> वो पंचायत स्तर के जो प्रतिनिधि होते हैं त्रिस्तरीय, वही लोग चुनाव के वोटर होते हैं। तो इसमें बहुत कुछ अर्थ नहीं बनता है कि जनता का समर्थन और जनता का बात, ठीक है, जनता उनको चुनती है और वो फिर एमएलसी का चुनाव लेते हैं। तो जहाँ यहाँ अभी देख लीजिए, अभी जो जिला परिषद का चुनाव हुआ, हालांकि पार्टी स्तर पर नहीं हुआ या प्रमुख के आधार पर हुआ, प्रमुख हुआ, मुखिया हुए, तो आप देखेंगे पूरे bihar को उठा करके के तो मैक्सिमम अस्सी प्रतिशत जगहों पर राष्ट्रीय जनता दल के समर्थित लोग ही जीते हैं। <clears throat> इसको मैं कोई बहुत गौरवान्वित नहीं हूँ, लेकिन जो जनता का प्यार है तेजस्वी जी के प्रति, और तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बनते बनते साजिश के तहत रुक गए और उसमें महागठबंधन की भी बड़ी भूमिका रही है, Congress की भी भूमिका रही है कि वो तेजस्वी को रूप में मान कर करके उन लोगों ने काम किया। इसलिए ये कहना कि कोई खटास है, कोई खटास नहीं है। हम लोग ऐसे लोगों को अपना बात कर रहे हैं, सभी लोगों से चर्चा कर रहे हैं कि कहाँ किस तरह का उम्मीदवार होना चाहिए, और वो उम्मीदवार तो सब लोग अपने अपनी बात रखते हैं।
लेकिन Shyam Rajak जी, ये ये ऐसा आरजेडी क्यों रवैया अपनाए हुए है, जहां जो सीट Congress की है वो उस पर उम्मीदवार पहले ही से उतार चुका है।
मैंने पहले
उपचुनाव को भी देख लीजिए, जो सीट Congress की थी उस पर आरजेडी ने उम्मीदवार, अब ये अभी अगर पश्चिमी चंपारण की बात करें तो पश्चिमी चंपारण भी Congress की थी, अब उस पर आरजेडी अपने प्रत्याशी की घोषणा।
मैं कह रहा हूँ कि आप खुद देख लीजिए, कुशेश्वर स्थान, अब कौन नाराज़ है कौन नहीं नाराज़ है ये हम नहीं जानते हैं, लेकिन कुशेश्वर स्थान तारापुर की बात आपने उठाई है तो आप देख लीजिए कि वोट का प्रतिशत या वोट किसको कितना आया।
Congress नाराज है इस बात से, लेकिन
तो ये सब चीज़ों सब लोगों को अपना आत्ममंथन करना चाहिए, आत्मविवेचन करना चाहिए। और जहाँ तक चंपारण की बात कर रहे हैं तो चंपारण में जो लोग जीते हैं वो किन के लोग जीते हैं, कौन लोग जीते हैं, किसके समर्थक लोग हैं, जो वोटर होंगे उनके समर्थक कौन हैं, तो ये तो पहले आकलन करना चाहिए ना। ये कोई दुकान नहीं है कि बंटवारा हुआ तो ये साइड मेरा वो साइड उसका। यहाँ तो हम सबको मिल करके भारतीय जनता पार्टी को परास्त करना है। परास्त करने में जो सबसे अच्छा उम्मीदवार होगा उसको सब लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, ये है। और हम लोगों ने अभी तो सिर्फ चयन नहीं किया बल्कि उसका हम लोग आकलन कर रहे हैं, लोगों से ले रहे हैं, फीडबैक ले रहे हैं कि कौन क्या कैसे हो सकता है। वहाँ के एमएलए से फीडबैक ले रहे हैं, वहाँ के प्रतिनिधियों से फीडबैक ले रहे हैं, उम्मीदवार जो लोग हैं उससे फीडबैक ले रहे हैं। ये सवाल है, ये सवाल नहीं है कि देखिए इसमें अगर किसी को ये लगता है कि वो सीट मेरा था, ये सीट मेरा था, तो पहले तो पूरे देश की आज़ादी के समय पूरे देश में Congress का राज था, आज Congress किस स्थिति में है ये देख लीजिए। भारतीय जनता पार्टी के दो सीट थे आडवाणी जी के नेतृत्व में पार्लियामेंट में, आज तो सबसे बड़ी पार्टी है और सबसे बड़ी संसद में है Congress की साथ में। तो ये अगर मान के चले कि हाथी मेरे पिताजी रखते थे, आज तो सीकर भी आपके पास नहीं है। लेकिन मैं इसको कोई टीका टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, कोई आलोचना नहीं कर रहा हूँ। हम सबको मिलकर, Congress की एक हैसियत है, 200 सीट है भारत में जो पार्लियामेंट, जहाँ Congress का डायरेक्ट फाइट है बीजेपी से। लेकिन आप क्षेत्रीय पार्टी को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। क्षेत्रीय पार्टी को अपने जहाँ जहाँ मजबूत है जिस राज्यों में, उसको ड्राइविंग सीट पर रखना होगा, तभी जा कर के एक गठबंधन, मजबूत गठबंधन बनेगा और देश में भारतीय जनता पार्टी को हम परास्त कर सकते हैं, नफरत फैलाने वाले लोगों को परास्त कर सकते हैं। आज किस तरह से हरिद्वार की घटना हो रही है, किस तरह से आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में नफरत के फैलाव हो रहा है, किस तरह से पंजाब में नफरत के फैलाव हो रहा है। क्या ये देश फिर बढ़ जाएगा? क्या ये देश को तोड़ने की साजिश हो रही है? पहले हमको देश को एकजुट रखना है, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। हमको नफरत और बंटवारा नहीं करना है।
Shyam Rajak जी, आप तो पार्टी में पदस्थापित हैं ही, लेकिन फुल पावर में कब आ पाएंगे? क्या आपकी भी बात एमएलसी चुनाव को लिए चल रही है?
मैं कोई एमएलसी का उम्मीदवार नहीं हूँ, आपको बता दूँ, मैंने देश में बड़े से बड़े पदों को ग्रहण किया है और मैं चंद्रशेखर जी के साथ जब था तो मुझे कोई लालसा नहीं है, मेरी कोई लालसा नहीं है इन चीज़ों से।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन मैं, आप ये समझते कि मेन स्ट्रीम, तो मैं मेन स्ट्रीम में हूँ, संगठन में मैं मेन स्ट्रीम में हूँ और इसमें कहीं दो राय नहीं। मैं इतने साल तक एमएलए रहा, पंद्रह सोलह साल तक मंत्री रहा और मंत्री भी ऐसा रहा कि मेरे चादर पर एक दाग भी नहीं आया। बड़े-बड़े लोग कोशिश करते रहे, इनको खोजते रहे, अभी भी खोज रहे होंगे ऐसी मुझे लगता है, लेकिन कुछ मिला नहीं है उस तक। तो ये तो मेरा अपने आप को गर्व होता है कि मैं जिस पद को संभाला, जिस मंत्रालय को संभाला, उसको आगे ही बढ़ाया, चाहे वो लालू जी के शासन के समय हो या नीतीश कुमार जी के शासन में हो या श्रीमती राबड़ी देवी जी के शासन में हो, हम तीनों शासनों को हमने देखा है। फिर दिल्ली में भी चंद्रशेखर जी के शासन का भी मैं एक हिस्सा था, वहाँ भी मैं काफ़ी काम करता था और उनके साथ कई देश विदेश की यात्रा के लिए आज तक मुझ पर कभी दाग नहीं लगा। और मैं मानता हूँ कि मेरा सबसे बड़ी उपलब्धि यही है, मेरे लिए धन और जन से ज़्यादा मेरे लिए स्वाभिमान है और स्वाभिमान की रक्षा मैं करके आज मैं अलग हुआ हूँ इससे। और मैंने तो इस्तीफ़ा दिया था, मुझे कोई छोड़ा नहीं था, मैंने कोई निकाला नहीं था, मैं इस्तीफ़ा दिया था और मंत्री पद को मैंने छोड़ कर करके आए थे, सारी सुविधा को छोड़ करके आए थे, इसलिए कि मैं जिस सवालों पर राजनीति में आया, जो समाज के जो सबसे पीछे पैदान पर हैं, उसके लेकर के उसका कोई अ, सही रूप से न्याय नहीं हो रहा था, बातें हो रही थी, मीडिया मैन लोग बने हुए थे, इस आधार पर मेरे से विरोध हुआ और इस सवाल पर हम अलग हुए।
बिल्कुल। Shyam Rajak जी, मेरा सवाल है कि जो आप लोग हमेशा से कहते आए हैं कि खरमास बाद खेला करेंगे bihar में, बीजेपी तो आप लोगों को नसीहत दे रही है कि दो युवराज जो हैं, लालू के लाल जो हैं, वो उनका आपस में महाभारत चल रहा है, आपस आपस पार्टी में उन लोगों का जो है वो एक तरह से कहा जाए बिखराव है, तो अपने घर को नहीं संभाल पा रहे हैं, दोनों भाई आपस में नहीं मेल मिलाप कर रहे हैं, तो bihar में खेला क्या करेंगे? राजद के युवा युवराज जो हैं वही राजद को टुकड़े टुकड़े में बांटेंगे, जो पूरा bihar देखेगा। कैसे देख रहे हैं इसको?
इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो हमारे यहाँ पार्टी है वहाँ पूरा मजबूती के साथ हम लोग हैं, कहीं उसमें कहीं बिखराव, कहीं इसमें तोड़ नहीं है। आपको बता दूँ, लोग बहुत दिनों से सोच रहे हैं। लालू यादव जब शासन में आए नब्बे में, उस समय से लोग सोच रहे हैं कि राजद टूटेगा, राजद ये होगा, क्योंकि सवाल लालू यादव राजद से नहीं है, सवाल है हमारे विचारों के खिलाफ। जो एक तरफ लड़ाई है मनुवादियों का और एक तरफ लड़ाई है गरीब गुरबा का, तो जो मनुवादी सोच के लोग हैं, उन लोगों की हरदम रहती है कि ये ताकत को कैसे कमज़ोर किया जाए। तरह तरह से साम, दान, दंड, भेद, न्यायपालिका से लेकर के कार्यपालिका, कार्यपालिका से लेकर के, के पब्लिक तक लोग गए, लेकिन हमारे यहाँ कोई टूटन नहीं हुआ, हम और बढ़ते गए। उनसे ना मैं जानना चाहता हूँ कि जो लोग कह रहे हैं कि वो कहाँ थे और कहाँ हो गए हैं, और अगर इतनी परेशानी है, इतना बेचैन है कि हमारे यहाँ दो युवराज लड़ रहे हैं, ऐसा कोई बात है नहीं। दोनों ही हमारे यहाँ युवराज नहीं है, दोनों भाई हैं। हम राजक जो राजतंत्र की संस्कृति को नहीं मानते, हम लोकतंत्र की संस्कृति को मानते हैं। और जो लोग की इतनी परेशानी है तो क्या वो यहाँ आना चाहते हैं? क्या आना चाहेंगे तो आवेदन दें, हम लोग विचार करेंगे। पहले अपने विचारों को ठीक करें, मनुवाद से अपने आप को परित्याग करें और तब कहें कि राजद में आना चाहते हैं, तो वो राजद में आए, उन पर विचार किया जाएगा। और खेला तो कलकत्ता में जो कहा गया था खेला हो गए, तो बीजेपी बड़ी लंबी लंबी बात कर रही थी, खेला हो गया। उत्तर प्रदेश में भी लंबी लंबी बात कही जा रही है। इस देश का प्रधानमंत्री जिला जिला घूमता है क्या, टोला टोला घूमता है क्या चुनाव में? इस तरह का काम कर दिया। इस देश में लोकतंत्र को किस हाशिए पर लाने का काम किया है। तो ये तो खुद परेशान है। अगर परेशानी नहीं होती तो इतने ज़्यादा बेचैन नहीं होते। क्या कारण है कि bihar के भारतीय जनता पार्टी के सारे एमएलए को ड्यूटी मिला हुआ है? दलित बस्ती में जाकर के उनको ड्यूटी मिला है कि जा कर के सो हमारे बहुत सारे साथी हैं जो सपा भी हैं, आरएलडी में भी हैं, जो लोग कहते हैं कि आप क्या, और हमने बात भी किया बीजेपी के बहुत सारे एमएलए से, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन वो लोग को मज ठेकेला जा रहा है, जा रहे हैं, बेचारे का कोई पहचानने वाला नहीं, कुछ ये नहीं, लेकिन उनको ड्यूटी मिल गया। तो क्यों परेशान हैं? जनता पर विश्वास कीजिए यूपी में। और bihar में तो खेला की बात कर रहे हैं, bihar में तो जनता खेला कर दी थी, अब आपने साजिश कर कर के कुछ कर दिया तो वो अब दोबारा नहीं होने वाली है।
प्रदेश उपाध्यक्ष राजीव रंजन जो बीजेपी के हैं वो ये कह रहे हैं कि दोनों युवराज ही मिलकर के पार्टी को जो है वो टुकड़े टुकड़े में बांट रहे हैं। इस बात से आप सहमत हैं?
और राजीव रंजन जी के बारे में मुझसे मत पूछिए, मैं बिजली मंत्री था, उसके आगे मैं कुछ नहीं बोलूँगा।
नीतीश कुमार को लेकर के क्या है? पहले तो आरजेडी के तरफ से उनको ऑफर दिया गया था, बुला रहे हैं आप लोग उनको, पार्टी में एंट्री मिल रही है?
नीतीश कुमार जी अच्छे, हम किसी को नहीं बुला रहे हैं, हम किसी को नहीं बुला रहे हैं, ना हमारी ओर से कोई ऑफर हुआ है। हम तो सवालों पर लड़ाई लड़ते हैं, सवाल है हमारे सामने, उस सवाल पर जो लोग भी साथ आना चाहे या जो लोग हम लोग को साथ लेना चाहें, हम उस सवाल को महत्व देते हैं। हमारे लिए व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है। नीतीश कुमार अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन अच्छे व्यक्ति के साथ साथ वो कुर्सी पकड़ भी है। तो दोनों चीज़ में से तो एक चीज़ रखना होगा कि हम अच्छे हैं तो अच्छे रहें, कुर्सी मेरे लिए महत्वपूर्ण ना हो, समाज महत्वपूर्ण हो, राज्य महत्वपूर्ण हो, देश महत्वपूर्ण हो। तो ये तो उनको खुद विचार करना है। अच्छाई को कितना प्रदर्शित करते हैं या कितने आत्म अपना स्वीकार करते हैं।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे राजद के राष्ट्रीय महासचिव और पूर्व में मंत्री भी रह चुके हैं Shyam Rajak. इन्होंने साफ तौर से कह दिए हैं कि महागठबंधन में सब कुछ एक है, सीटों को लेकर के जो एनडीए के एनडीए के लोग जो कह रहे हैं कि सीटों को लेकर के तालमेल नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अब देखने वाली बात रहेगी कि अब आए दिन bihar की राजनीति में जो एमएलसी चुनाव को लेकर के घमासान मचा हुआ है, आगे किस तरह वो मोड़ लेता है। इसका बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।